नमस्कार मित्रों, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है Astro Sach यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, पूरे 90 सालों बाद 31 अगस्त 2023 गुरुवार के दिन श्रावण पूर्णिमा पड़ने जा रहा है। मान्यता है कि इस दिन स्नान, दान, धर्म, पूजा पाठ का एक विशेष महत्व है। इसके अलावा सावन पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन का पर्व भी मनाया जाता है और इस बार सावन पूर्णिमा की शुरुआत 30 जुलाई को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट से हो रही है, जिसका समापन अगले दिन यानी 31 अगस्त को सुबह सात बजकर सात मिनट पर होगा, यानी उदया तिथि के अनुसार 30 अगस्त को पूर्णिमा तिथि पड़ने वाली है। हमारे हिंदू धर्म में सावन महीने की पूर्णिमा का विशेष महत्व होता है। इस दिन माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना की जाती है और सत्यनारायण व्रत रखा जाता है। कहा जाता है कि ऐसा करने से भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का एक साथ आशीर्वाद मिलता है। लेकिन अगर आप सावन पूर्णिमा के दिन एक सिक्का और एक लौंग का वह गुप्त उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्रों में लिखा हुआ है, तो यकीन मानिए आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का वरदान मिल सकता है, जिसके बाद आपके जीवन में चल रही गरीबी, दरिद्रता, कष्ट, परेशानी और दुर्भाग्य से आपको मुक्ति मिल सकती है। मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, सावन महीने की शुरुआत 4 जुलाई 2023 से हुई थी और मलमास लगने के कारण सावन महीने का समापन 31 अगस्त 2013 को होने जा रहा है। और अगर आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान हैं, आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते बंद हो गए हैं, आपको किसी भी क्षेत्र में सफलता की प्राप्ति नहीं मिल पा रही है, तो आपको सावन पूर्णिमा तिथि के दिन एक रुपए के सिक्के और एक लौंग का वह उपाय कर लेना चाहिए जो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। और इसे करने के बाद आपको माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का वह आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसीलिए अगर आप भी माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रोजाना ऐसे ही ज्ञानवर्धक और महत्वपूर्ण जानकारियां मिलती रहे। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जी और जय भगवान विष्णु जी जरूर लिख दीजिए। आइए अब जान लेते हैं कि आपको एक रुपए के सिक्के और लौंग का कौन कौन सा उपाय करना है। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है साढ़े साती ढैया शनि दोष और मंगल दोष से बचने का महा उपाय। मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर आपके जीवन में शनि दोष है, मंगल दोष है या किसी भी प्रकार का कोई दोष है तो उस दोष को पूरी तरह से खत्म नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके प्रकोप को कम किया जा सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके ऊपर जो भी दोष है उसका प्रकोप लगभग लगभग न के बराबर हो जाए, तो यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। आपको 31 अगस्त पूर्णिमा के दिन स्वच्छ होकर सफेद वस्त्र धारण करना है और एक तांबे का लोटा लेना है। उस तांबे के लोटे में शुद्ध गंगा जल भरना है और एक मुट्ठी काला तिल भरना है। अब आपको किसी भी शिव मंदिर में चले जाना है और इसी से भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक करना है। लेकिन अभिषेक करते समय आपको श्री शिवाय नमः का जाप करते रहना है। अगर आप इतना उपाय 31 अगस्त सावन पूर्णिमा के दिन कर लेते हैं तो आपके ऊपर जो भी दोष लगा होगा उसका प्रकोप लगभग न के बराबर हो जाएगा और आप हर क्षेत्र में सफलता की प्राप्ति करेंगे। दूसरा उपाय है आर्थिक स्थिति को मजबूत करने का महा उपाय। अगर आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते बंद हो गए हैं, आपके जीवन में जो भी धन आता है वह बेफिजूल खर्चों में उड़ जाता है, आपने ऐसा कोई कर्जा लिया हुआ है जिसे आप लौटाने में सक्षम नहीं हैं और उस कर्ज के बोझ में आप दबे हुए चले जा रहे हैं, तो यह महा उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। और अगर आप इस उपाय को सावन पूर्णिमा के दिन यानी 31 अगस्त के दिन कर लेते हैं तो अगले तीन साल तक आपको कभी भी धन संबंधित समस्या नहीं होगी। आपको 31 अगस्त के दिन प्रातःकाल उठना है और नहा धोकर लाल वस्त्र धारण करना है, क्योंकि माता लक्ष्मी जी को लाल रंग अत्यंत प्रिय होता है। लाल वस्त्र धारण करने के बाद आपको अपने पूजा घर में माता लक्ष्मी जी की प्रतिमा के सामने बैठना है और एक घी का दीपक जलाना है। उसके बाद आपको एक लाल कपड़ा लेना है। लाल कपड़े में एक मुट्ठी काली मिर्च रखना है और एक रुपए का एक सिक्का रखना है और इसकी पोटली बनाकर किसी भी गरीब भिक्षुक को दान कर देना है। अगर आप इतना उपाय करते हैं तो आपके ऊपर ऐसा कोई दोष लगा होगा जिसकी वजह से आपके पास पैसा नहीं आ रहा था, तो यह पोटली उस दोष को अपने साथ ले जाएगा और आपके जीवन में आपको कभी भी आर्थिक कष्टों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तीसरा उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में इतना धन आए कि कभी भी आपको धन की कमी ना हो और आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का वरदान मिल जाए, तो इसके लिए एक चमत्कारी उपाय बता रहे हैं जो तीन साल में एक बार किया जाता है, यानी सावन पूर्णिमा के दिन किया जाता है। लेकिन इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ चीजों की आवश्यकता पड़ेगी। आपको एक लाल कपड़ा लेना है। उस लाल कपड़े में आपको चार लौंग रखना है, एक रुपए का एक सिक्का रखना है और एक मुट्ठी चावल रखना है। इन सभी चीजों को रखने के बाद इस लाल कपड़े की आपको पोटली बनानी है और माता लक्ष्मी जी के चित्र के सामने बैठना है और उनके सामने एक घी का दीपक जलाना है। घी का दीपक जलाने के बाद पोटली को हाथ में लेकर माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र ओम श्री श्री एक नमः का ग्यारह बार जाप करना है और इस पोटली को माता लक्ष्मी जी के चरणों से छुआकर अपनी तिजोरी में या धन रखने वाले स्थान में रख देना है। अगर आप इतना उपाय कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला आएगा। इसीलिए इन उपायों को सावन पूर्णिमा के दिन जरूर कीजिए। मित्रों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं कि इसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।